Guys welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो आज की इस वीडियो में बहुत बड़ी अपडेट से बताने वाले जो कि Jpsc assistant engineer पाँच दो हज़ार उन्नीस से रिलेटेड रहने वाला है। तो आप लोगों को पता होगा कि पाँच दो हज़ार उन्नीस की जो एग्जामिनेशन हुई थी, एडवर्टाइजमेंट नंबर पाँच दो हज़ार उन्नीस की पीटी के एग्ज़ाम्स होने के बाद इस पर केस चल रहा था। तो मेंस के एग्ज़ाम्स के एक दिन पहले ही क्या कर दिया गया था कि हाई कोर्ट में इसको चुनौती दिया गया था और पीटी एग्ज़ाम के बाद रिज़ल्ट भी आ गया था और मेंस एग्ज़ाम के एक दिन पहले मीन्स तेईस जनवरी 2019 को एग्ज़ाम होने वाला था और 22 जनवरी को अप्रोक्स लगभग तीन से चार बजे के बीच में हाईकोर्ट ने नियुक्ति प्रक्रिया ही विज्ञापन ही रद्द कर दिया था। तो अब इसका जो है JPSC and government, Jharkhand government दोनों कोर्ट में अपील किया था और इसके बाद अभी सुनवाई चल रहा था। तो इसका डिसीजन आज ही हाई कोर्ट ने दे दिया है। तो क्या है वो डिसीजन मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अभी तक आपने हमारे चैनल INGENEER MIND को सब्सक्राइब नहीं किया तो INGENEER MIND को सब्सक्राइब कर लो, ताकि जितनी भी इंजीनियरिंग जॉब से रिलेटेड अपडेट होगी वो सब इस चैनल के माध्यम से आपको दिया जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी चैनल को करके और शेयर कर देना वीडियो को। तो चलिए हम बताते हैं कि क्या हुआ आज हाई कोर्ट ने क्या ऑर्डर दिया है। तो सहायक अभियंता नियुक्ति में सवर्णों को आरक्षण देने के मामले में बहस पूरी, फैसला सुरक्षित। तो आज जो बहस हुआ है उसमें जेपीएससी पिछले लास्ट जो डेट था उसमें बहस कर दिया। आज जो अपोजिशन पार्टी थी तो जिन्होंने ये किया है कि इसमें आरक्षण नहीं मिलना चाहिए, तो उसका बहस सुना गया। इसके बाद ऑर्डर को रिजर्व रखा गया है। तो देखते हैं आगे क्या है। झारखंड हाईकोर्ट के जस्टिस आर मुखोपाध्याय व जस्टिस राजेश शंकर की खंडपीठ में सहायक अभियंता नियुक्ति के विज्ञापन को रद्द करने के आदेश के खिलाफ दाखिल अपील पर सुनवाई हुई। आर्थिक रूप से कमजोर सवर्णों को 10% आरक्षण देने के मामले में अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। तो आज हाईकोर्ट में इसकी सुनवाई हुई है और ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन को लेकर के इसमें अपील किया गया था कि नहीं, इसमें आरक्षण रिजर्वेशन नहीं देना चाहिए। तो जेपीएससी ने अपना पक्ष लास्ट डेट में ही रख दिया था। तो आज जो अपील किया था, जिन लोगों ने कहा था कि रिजर्वेशन नहीं देना चाहिए, तो उसका आज पक्ष था, तो उन लोगों ने भी अपना बहस पूरा कर दिया है। तो अब फैसला जो है वो रिजर्व रखा गया। फैसला क्या आएगा वो 10 से 15 दिन के अंदर में आपको पता चल जाएगा और जैसे ही अपडेट आएगा तो मैं आपको इस चैनल के माध्यम से ज़रूर बतलाऊंगा। तो आगे देखते हैं क्या कहता है।
तो आगे क्या है कि झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस आर मुखोपाध्याय व जस्टिस राजेश शंकर की खंडपीठ में सहायक अभियंता नियुक्ति के विज्ञापन को रद्द करने के आदेश के खिलाफ दाखिल अपील पर सुनवाई हुई। आर्थिक रूप से कमजोर स्वर्णों को 10 प्रतिशत आरक्षण देने के मामले में बहस पूरी होने के बाद अदालत अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया। इस मामले की सुनवाई के लिए विशेष खंडपीठ का गठन किया गया है। शुक्रवार को सुनवाई के दौरान प्रतिवादी रंजीत कुमार शाह, तो इस पे जो केस किया था रंजीत कुमार शाह ने, तो उन्होंने बताया था कि ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन इसलिए नहीं देना चाहिए कि ये वाला वैकेंसी जो है ये 2019 से पहले 2015 में ही इसका एडवर्टाइजमेंट हुआ था, फिर से री एडवर्टाइजमेंट किया गया। 2015 से पहले जो वैकेंसी थी 2018 तक की जो वैकेंसी थी उसमें रिजर्वेशन नहीं देना चाहिए, जो सीट बाद में आई है उस पर रिजर्वेशन देना चाहिए। तो इसी को लेकर के रंजीत कुमार शाह ने केस किया था। तो आगे देखते हैं, शुक्रवार को सुनवाई के दौरान प्रतिवादी रंजीत कुमार शाह की ओर से कहा गया कि एकल पीठ का आदेश बिल्कुल सही है, क्योंकि वर्ष 2019 में आर्थिक रूप से कमजोर सवर्णों को 10 प्रतिशत आरक्षण देने का कानून लागू हुआ है, इसलिए इसके पिछले वर्ष के रिक्त पदों पर उन्हें आरक्षण नहीं दिया जा सकता है। तो हाईकोर्ट ने, हाईकोर्ट का single बेंच ने इसका एडवर्टाइजमेंट Jpsc assistant engineer का पीटी एग्जाम के बाद रिजल्ट भी आ गया था और जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ था उन लोगों का मेंस एग्जाम भी होने वाला था। तो एक दिन पहले single बेंच ने हाईकोर्ट, रांची हाईकोर्ट ने कैंसिल कर दिया था पूरा एडवर्टाइजमेंट। इसके बाद जेपीएससी एंड गवर्नमेंट दोनों अपना पीआईएल दाखिल किया और इसके बाद फिर से double बेंच में गया और सुनवाई चल रहा है। तो आगे देखते हैं और क्या है। इससे पहले राज्य सरकार कहा कि जब भी कोई नया नियम बनता है तो उससे नियुक्ति प्रक्रिया में उसी प्रकार लागू किया जाता है, भले ही वह नियम लागू होने से पूर्व की रिक्तियां हो। इसके अलावा सरकार को अधिकार है कि पुरानी रिक्तियों को नई नियुक्ति बनाकर उक्त नियम लागू कर सकती है। इसी आधार पर सरकार ने सहायक अभियंता नियुक्ति में आर्थिक रूप से कमजोर सवर्णों को 10 प्रतिशत का आरक्षण दिया था। तो गवर्नमेंट का जो पक्ष है उसमें ये कहा गया कि कभी भी गवर्नमेंट अपना जो एडवर्टाइज है वो कैंसिल कर सकती है और recruitment process जो है वो कभी भी कैंसिल कर सकती है और फिर नया स्टैंडर्ड से स्पेसिफिकेशन से वो रिक्रूटमेंट कर सकती है। तो ये गवर्नमेंट के पास अपना राइट है। तो यही पक्ष गवर्नमेंट के द्वारा एंड जेपीएससी के द्वारा रखा गया था लास्ट डेट में। और आज जो डेट रखा गया है, आज जो सुनवाई हुई है तो उसमें जो प्रतिवादी है मीन्स अगेंस्ट अपोजिशन है रंजीत कुमार शाह, उसका सुना गया। तो उन्होंने भी बताया कि जो ये वैकेंसी है तो ये पहले वाला सीट में इसमें ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता है। जो न्यू वैकेंसी है 2019 जब से रिजर्वेशन लागू है 2018 के बाद 2017 के बाद जो भी वैकेंसी है तो उसमें ही रिजर्वेशन दिया जा सकता है, ना कि 2015 से पहले जितनी भी वैकेंसी है उसमें हॉल वैकेंसी में रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता ईडब्ल्यूएस, इसीलिए विज्ञापन को रद्द कर दिया जाए। तो आगे देखते हैं। इसलिए एकल पीठ का आदेश गलत है। एकल पीठ ने यह कहते हुए विज्ञापन को रद्द कर दिया था कि जब से नियम लागू होता है उससे पहले की रिक्ति रिक्त पदों पर उसका लाभ दिया नहीं जा सकता है। जेपीएससी के अधिवक्ता संजय पिपरवाल और प्रिंस कुमार सिंह ने कहा कि प्रार्थी ने आवेदन देने के बाद हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की है, ऐसे में उनकी याचिका सुनवाई योग्य ही नहीं थी। बता दें कि एकल पीठ के आदेश के खिलाफ राज्य सरकार और जेपीएससी ने अपील दाखिल की है। तो फ्रेंड्स, अब जो भी डिसीजन आने वाला है कोर्ट का ऑर्डर, उसका वेट करना चाहिए। हालांकि चांसेस लग रहा है कि गवर्नमेंट के फेवर में ही आएगा, क्योंकि जैसा इसमें जजमेंट दिया जाएगा तो वो तो आज का ये न्यूज़ से लगता है कि जो बहस हुआ है उसमें लग रहा है कि गवर्नमेंट का पक्ष को ध्यान में रखते हुए और जजमेंट दिया जाएगा, क्योंकि जो गवर्नमेंट द्वारा बहस किया गया है, आर्गूमेंट किया गया है, उसमें साफ दिया गया है कि यहाँ पर अभी आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर दिया गया। इससे पहले राज्य सरकार ने कहा कि जब भी कोई नया नियम बनता है तो उसे नियुक्ति प्रक्रिया में उसी प्रकार लागू किया जाता है, भले ही वह नियम लागू होने से पूर्व की रिक्तियाँ हैं। तो गवर्नमेंट ने कहा कि कभी भी वैकेंसी आती है तो उसका ये मतलब नहीं है कि उससे पहले की वैकेंसी है, जो प्रेजेंट में रूल रेगुलेशन रहता है उसी को फॉलो किया जाता है। तो मीन्स सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट कोई भी कोर्ट हो तो वो इसी को लागू करेगी। तो मीन्स जेपीएससी ही केस को फॉलो, जेपीएससी केस का विनर होगा आई थिंक, क्योंकि जैसा लग रहा है इस पॉइंट को आप देख सकते हैं यहाँ पर। इससे पहले राज्य सरकार ने कहा कि जब भी कोई नया नियम बनता है तो उसे नियुक्ति प्रक्रिया में उसी प्रकार लागू किया जाता है, भले ही वह नियम लागू होने से पूर्व की रिक्तियां हों। इसके अलावा सरकार को अधिकार है कि पुरानी रिक्तियों को नई नियुक्तियां बनाकर उक्त नियम लागू कर सकती है। इसी आधार पर सरकार ने सहायक अभियंता नियुक्ति में आर्थिक रूप से कमजोर सवर्णों को 10% आरक्षण दिया था। तो गवर्नमेंट का कहना बिल्कुल सही है कि वैकेंसी कभी भी आए उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जो लेटेस्ट रूल रेगुलेशन है उसको फॉलो किया जाना चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर सिर्फ रिजर्वेशन में ही फॉलो किया जाता है, बाकी सब कुछ में फॉलो किया जाए तभी तो ये सिस्टम चेंज होगा। तो सिस्टम इसलिए चेंज नहीं होता कि सिर्फ रिजर्वेशन को लेकर के सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट किया जाता है, बाकी सब चीज़ों को नेगलेक्ट कर दिया जाता है कि अभी जो वैकेंसी आई तो उसका कैलेंडर साथ साथ आ जाना चाहिए और ये बता देना चाहिए कि जो भी एग्ज़ाम्स है वो तीन मंथ से चार मंथ के बीच में हो जाएगा और कोई भी डिले नहीं होगा। तो ऐसा नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, आज का अपडेट यही था कि Jpsc assistant engineer की जो पाँच एडवर्टाइजमेंट नंबर पाँच दो हज़ार उन्नीस है, उसका ऑर्डर रिजर्व रखा गया और दस से पंद्रह दिन में इसका डिसीजन आ जाएगा कि पीटी एग्ज़ाम होगा या फिर कैंसिल होगा या फिर जेपीएससी के फेवर में ये judgement रहेगा। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लग, लगा होगा। तो हमारे वीडियो को लाइक कर दो और अभी तक हमारे चैनल INGENEER MIND को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, ताकि जितनी भी इंजीनियरिंग जॉब से रिलेटेड अपडेट हो वो सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से मिल जाएगा। तो और।